जो मुझे सामर्थ देता है अर्थात मसी उसमें हो करके मैं सब कुछ कर सकता हूँ और मैं इसी चीज़ के उपर आगे निर्मान करना चाहूंगा और जो मैं आपसे आज साजा करना चाहरा हूँ यह है कि जो मुझे सामर्थ देता है अर्थात मसी में हो करके मैं सब कुछ कर सकता हूँ और जब हम शेतान से युद के विशय में सोचते हैं तो हम यह पाते हैं अपने जीवन के संदर में देखते हुए कि यह उतना आसान नहीं है और मैं आपसे कुछ ऐसी बातों को साजा करना चाहूंगा जिन्हें परमेश्वर ने मुझे सीखाया है और मैं एक उदारन सोच रहा था यदि मुझे इस घर को इस कमरे को सुरक्षित रखना है तो और यदि हम मैंसे हर एक को इस कमरे को सुरक्षित रखना है तो और यदि हम सोचें कि हमें इस कमरे को ऐसा बनाना है ताकि लोग इसमें प्रवेश ना कर सकें अर्थाच शत्रू इसमें ना आ सके और हमने एक सात मिलकर करके टीम के रूप में काम किया और छोटे से लेकर के बड़े तक हर वैक्ति के सुज़ाव को महत्व दिया गया यहाँ पर और हमने हर एक दर्वाजों को, हर एक खिड़की को मजबूत किया और सुरक्षित किया हमने सारे जो सुराक थे, जो रोशनदान थे, उन्हें सुरक्षित किया और हमने वीडियो कैमरा लगा दिया और हमने ऐसे लोगों को बैठा दिया जो हर जगह पे रखवाली कर रहे हैं और देख रहे हैं कि कहीं शत्रू प्रवेशना कर जाए और हम अपने आपको बहुत सुरक्षित महसूस कर सकते हैं परन्तु यदि मैं कहूँ हूँ कि जो हमारा शत्रू है वो हम सब की बुद्धिमानी को मिला करके भी हमसे एक दसलाख गुना जादा बुद्धिमान है तो क्या हमारे पास वही साहस रहेगा वही आत्म विश्वास रहेगा और हम सब मिलकर के इस इमारत उस रक्षित करने का प्रयास कर रहे हैं और यदि मैं इस बात को जान जाओं कि वह शत्रू जो हमारे भीतर प्रवेश्ट करने की कोशिश कर रहा है वो हम से यह 10 लाख गुना ज़्यादा बुद्धिमान है चतुर है मुझसे ज़्यादा ताकतवर नहीं परन्तु मुझसे ज़्यादा चतुर है तब इससे कोई ज़्यादा अंतर उत्पन नहीं होगा और मैं बहुत धन्यवादी रहूँगा उस एक्ता के लिए जो हमारे मध्य में है और हम इस बात में पूरा आत्मों विश्वास रखेंगे कि हमने अपना बहतरीन प्रयास किया है परन्तु वास्तविक्ता में ये दुशत्र हूँ मुझसे 10 लाख गुना ज़्यादा अधिक चतुर है तो मैंने कुछ ज़्यादा सुरक्षित अपने आपको नहीं किया है फिर और जो चीज़े मुझे दिख रहे हैं उन लोगों को ताला बंद करके मैंने कुछ ज़्यादा बड़ा काम नहीं किया है क्योंकि जो मेरे दिमाग है जो मेरे बुद्धी है वो एक शमता तक ही जा सकती है और मैं नहीं जानता कि हम मेंसे कितने सारे लोग ऐसे हैं जो इस बात की उपर विश्वास करते हैं कि शैतान हम मेंसे कम से कम दस लाख गुना हमसे अधिक बुद्धीमान और चतुर है आप इसके विशे में सोचें और सोचें कि आपकी सृति से अपने मसीही जीवन को जीते हैं आप अपने आप से प्रश्न करें और परमिश्वर ने हमें योद्धा के तोर पे बुलाया है और आपका जो मसीही दिन मसीही जो वाख है मसीह जो चाल है उसमें आप देखें कि क्या आप इस रिती से देख पा रहे हैं कि शैतान हमसे दस लाख गुना अधिक चतुर है और मैं आपसे प्रश्न करना चाहूंगा जैसे हम इस संसार में रहते हैं एक इमानदार प्रश्न पूछूंगा क्या आपको लगता है कि आपको आसानी से मुर्ख बनाया जा सकता है क्या आपको लगता है कि आपको आसानी से मुर्ख बनाया जा सकता है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि क्यों हमारे लिए सोचना कठीन है क्यों मिर लिए हैं सोचना कठीन है कि मैं आसानी से मुर्क बनाया जा सकता हूँ क्योंकि मुझे एक बहुत अच्छी सिक्षा मिली है और मैंने बहुत कठोर परिश्णम करके पढ़ाई और डिग्री हासिल की है मैं अखबारों को पढ़ा करता हूँ इसलिए मैं बहुत सतर करता हूँ कि किस तरीके से लोग गुसने का प्रयास कर सकते हैं और मैं हमेशा सीखता रहता हूँ और मैं ऐसा नहीं सोच रहा हूँ कि मैं अपने आसपास के लोगों से सबसे अधिक बुद्धिमान विखती हूँ परंतु मैं अपने जीवन को घमंड के तौर पैसा सोचते हूए नहीं कि मैं सबसे बुद्धिमान हूँ परनतु सदहरन तोर पर से सोचते हुए कि मैं हाँ, कुछ तो मैं बुध्धिमान हूँ, ये सोच करके मैं जीता हूँ. और मैं अपने जीवन को इस रिती से ले करके चलता हूँ, कि मुझे कोई आसानी से मुर्ख नहीं बना सकता है. परन्तु मैं सच मुच में, सच मुच में गलत हूँ और मुझे बहुत ही असानी से मुर्ख बनाया जा सकता है क्योंकि जो शैतान है वो मुझसे 10 लाख गुना अधिक चतुर है और यह इसकेल नबे की पुस्तक 28 सध्याय और उसका 13 वचन यह इसकेल 28 सध्याय और उसका 13 वचन और यहां पर वो शैतान के विशे में बातचीत कर रहा है यह इसकेल 28 सध्याय तीसरा वचन और मुझे नहीं पता कि हम में से लोग इस वचन को जानते हैं या नहीं और यहां पर वो कहता है देख तू दानियल से भी अधिक बुद्धिमान है और क्या आपको लगता है कि आप दानियल से बुद्धिमान है आप कहेंगे कि नहीं मुझे नहीं लगता है पर अंदू इसके भी शेय में कह रहा है कि तू दानियल से अधिक बुद्धिमान है और कोई भेद ऐसा नहीं है जो तुझ से च्छिपा रहे और इसलिए शैतान के लिए इस दुनिया में सबसे आसान काम है कि मुझे मुर्ख बना दे सबसे आसान और मैं उसके हाथ में एक मक्षन के समान हूँ और वा मुझे बहुत आसानी से मुर्ख बना सकता है और यहाँ बात जो मुझे बिचलिट करती वाया है कि जैसे कि हम सब को सिखाया गया है कि शैतान किसी भी नया जनम पाई हुए विश्वासी के अंदर प्रवेश नहीं कर सकता है और यह वह मसीही जिसका नया जनम हुए वह कभी भी शैतान से ग्रसित नहीं हो सकता है और कोई भी अश्रुद आत्मा हमारे अंदर नहीं आ सकती है यदि हमारा नया जनम हुआ है तो और जब यदि हम मसी के साथ चल रहे हैं तो कोई भी शैतान हमारे अंदर नहीं घुस सकता है और इसका जीरो प्रतिशत चांस है परंतु परंतु हमें इस बात को भी समझने की अवशक्ता है कि हमारे अंदर ऐसा कोई है जो शैतान के समान ही सोचता है और हमारे अंदर भी ऐसा कोई है जो भी परमेश्वर से नफरत करता है और वो शैतान नहीं है वो कोई दुष्टात्मा नहीं है और कोई शैतान दुष्टात्मा नहीं जो हमारे भी तर रहे करके परमेश्वर से नफरत करती परन्तु एक शत्रूता है परमिश्वर के प्रती जैसे हम रोमियो आठ अध्याय में पढ़ते हैं और रोमियो की पत्री उसका आठवा अध्याय और उसके साथ और आठ वचन में हम इस रीती से पढ़ते हैं कि मन जो शरीर के उपर लगा रहता है वह तो परमिश्वर से बैर रखता है और परमिश्वर के आधीन नहीं होता है और हमारे अंदर कोई है जो परमिश्वर से नफरत करता है और उन लोगों के अंदर भी हम जो कहते हैं कि हमारा नया जनम हुआ है और यह हमारी स्वार्थी इच्छा है और यहाँ पे शैतान का एक सहयोगी है जिसके माध्यान से शैतान बाहर रहते हुए भी हमसे जूट बोल सकता है हमें धोखा दे सकता है, हमें चालबाजी में फसा सकता है और इसलिए शैतान जो है, वो हमारी भावनाओं का हमारी फीलिंग्स का इस्तमाल करता है ताकि वो हमारी भावनाओं के साथ खेल सके और वो हमारे लॉजिक का इस्तमाल करता है ताकि वो उसे तोर मरोड सके, ताकि हम उसके उद्देश्यों को पूरा कर सके और वो हमारे चापलूसी का और स्वार्थी इच्छा का इस्तमाल करता है ताकि हम अपने स्वार्थ की इच्छा को पूर्ती कर सके और शैतान जो है वो परमेश्वर के वचन का भी यहां तक इस्तमाल करता है ताकि उसे तोर मरोड करके वो हमारे सामने एक जूट बना सके और यह वो सारी चीजे हैं जिसे शैतान बाहर से कर सकता है और इन सब के साथ एक सबसे खतरनाक या दूरभाग्य पूर्ण बात यह है कि उसका एक सहयोगी है जो मेरे अंदर ही रहता है दूसरा कुरंटी 11 अध्याय और उसका तीसरा वचन हम इस वचन को जानते हैं और इसके विश्य में हमने अनेक बार बात किया है और तीसरे वचन में कहता है परंतु मैं डरता हूँ कि जैसे सर्प ने अपनी चतुराई से हवा को भैकाया जैसे सर्प ने हवा को भैकाया क्या शैतान ने उसे अपनी सामर्थ से या अपना भयाना का रूप दिखा करके भैकाया नहीं परंतु अपनी चतुराई से शैतान ने हवा को भैकाया था और उसने अपनी चतुराई से अपने दिखावे से हवा को भैकाया था और वह ऐसा भेद धारन भेश धारन कर सकता है कि अपने आपको सारे मनुश्यों से भोला दिखा सकता है और यह शैतान की चतुराई है जो हमेशा हमसे बढ़ करके रहेगी और यह भी हम अपने आपको नया जनम पाया हुआ मानते हैं तो भी शैतान की चतुराई के सामने हम में से कोई भी वेक्ति खड़ा नहीं रह सकता है और सबसे दुर्भाग्यपून बात यह है कि हमारे भीतर शैतान का एक सहयोगी है जो हमारे भीतर ही रहता है और वह भी परमेश्वर से नफरत करता है और बाइबल बताती है कि संसार के ईश्वर ने हमारी आखों को अंधा कर दिया है दूसरा कुरंती 11-18 ध्याय के तीसरे वचन में हम देखते हैं कि वह हमारे मं को बहका देता है और मैं मांता हूँ कि हम मेंसे बहुत सारे लोग जो है वो अपने जीवन को अपने लॉजिक के अनुसार अपने तर्क के अनुसार जीने की कोशिश करते हैं और अपने तर्क के अनुसार जीवन जीते हैं और यदि कुई वेक्ति आ करके मुझे इस बात का आश्वासन दिलाए कि तू जो काम को कर रहा है और उसको तर्क दे करके मुझे समझाए कि उससे बहतर तरीके से कर सकता है यदि तू मेरे तरीके से करेगा तो हम उसकी बात को मान लेते हैं और उसके बाद एक इस्तरी आ करके मुझसे कहती ठीक है तू इस तरीके से कर रहा है परन्तु मैं तुझे इससे एक और बहतर तरीका बताऊंगी इस काम को करने का तो हम उसकी बात को भी मान लेते हैं और इसी रिती से तो मैं अपने संपूर्ण जीवन भर चलता रहता हूँ और बहुत ही ज़्यादा तर्क का इस्तमाल करते हुए कई बार अपनी भावनाओं के उपर निर्भर रहते हुए और हम में से कई सारे लोग इतने सिक्षित हो सकते हैं उसके बज़ेसे हम अपने जीवन को भावनाओं के उपर निर्भर नहीं रखते हैं और जो शयतान है वो हमारे चारो तरफ इन तरकों को घूमा घूमा के हमेरे चारो तरफ जाल बून सकता है, दौड सकता है और इसका यहां अर्थ नहीं कि हम अपने लॉजिक अर्था तरफ को दरकिनार कर दे या अपनी भावनाओं को दरकिनार कर दे परंदू जिस बात को हमें शीखने के अवशक्ता है वह यह है आगि हम उनकी तुल्ना परमेश्वर के वचन से करें तो हम उसक्यूपर भरोसा नहीं कर सकते हैं और नया जनम पाने के बावजूद भी और अपने तर्क में और अपने अनुभों में परमेश्वर का अनुसरन करने के बाद भी हम धोखा खा सकते हैं क्योंकि हम एक ऐसे शत्रू के साथ निपट रहे हैं जो हमसे 10 लाख गुना अधिक चतुर है इसलिए हम क्या करने का प्रयास कर रहे हैं और मैं क्या करने का प्रयास कर रहा हूँ मैं एक बिंदू पे पहुंचाना चाहरा हूँ आप सबों को और हमें अपने जीवन को ऐसे जीना है एक ऐसे व्यक्ती के समान जो वास्तविक्ता में मदद का खोजी है और यदि मैं वास्तविक्ता में इस सत्य को स्विकार कर लो कि मैं ऐसे शत्रू के साथ निपट रहा हूँ या ऐसे शत्रू के साथ मेरा सामना हो रहा है जो मुझसे 10 लाख गुना अधिक चतुर है और उसका एक सहयोगी मेरे अंदर है जो भी परमिश्वर से नफरत करता है इसलिए सबसे पहला वच्चन या शब्द जो हमारे रिदे से हमारे मुह से निकलना चाहिए वह है मदद या सहायता और हमने सुना उसके विशह में कि हमारे अंदर जरुवत कर रिदे होना चाहिए और आवशक्ता या जरुवत कोई ऐसी चीज नहीं जिसे मैं उपजाता हूँ और आवशक्ता एक ऐसी चीज है जो मेरे अंदर से अपने आप आती हो और इसलिए नहीं कि मैं बहुत बड़ी समस्या में हूँ या इसलिए नहीं कि मैं बहुत ही कठिन परिस्थिती में पड़ गया हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं एक ऐसे शत्रू के साथ निपट रहा हूँ वेभार कर रहा हूँ जो मुझसे एक दस लाख गुना अधिक जतुर है और उसका एक सहयोगी है जो मेरे अंदर वास करता है और वह सहयोगी परमेश्वर से नफरत भी करता है और चाहे वो अच्छी परिस्थिती में हो या बुरी परिस्थिती में हो चाहे समृद्धी में हो या गरीबी में हो चाहे सुख में हो या दुख में हो हर एक परिस्थिती में मदद, सहायता और यही वह शब्द है यही वह पुकार है जो मेरे अंदर से निकलनी चाहिए और मैंने इस बात को मत्ती रचित सूसमा चार उसके ग्यारवे अध्याय में देखा और मत्ती 11 ध्याय और उसके 25 वचन में हम पड़ते हैं और इसका जो प्रिष्ट भूमी है वाई है कि यहां पर प्रभू येश्यु मसी इस्राइल के शहरों से बातचित कर रहे है और उन शहरों से बात कर रहे हैं जिन्होंने इन सामर्द के कारियों को अपने आखों के सामने होते हुए देखा है और उसके बावजूद भी उन्होंने मन नहीं फिराया है और इसके विशे में अब सोच करके देखिए और ये ऐसे लोग हैं जो प्रभू येश्यु मसी की खोच करते हैं और इन्होंने अपनी आखों से देखा और कहते हैं कि हां मैंने अपनी आखों से देखा था कि कैसे अंधा वेक्ती देखने लगा और मैं उन सब चीजों के विशे में बाद विवाद इसले नहीं कर सकता क्योंकि ये सारी चीजे मेरी आखों के सामने घटित हुई है और इसके बावजूद भी हम यह पाते हैं कि प्रभु हेश्यु मसी इन शहरों को डाट रहे हैं इन शहरों को उलाहना दे रहे हैं क्योंकि यद भी इन्होंने इन आश्यर करमों को अपने आखों के आगे होते हुए देखा था उसके बावजुद भी इनों ने मन नहीं फिराया था और यहां पर उसका कारण दिया है कि क्यों इन लोगों ने मन नहीं फिराया और इसी बात की चेतावनी तो मुझे भी दी जाती मत्ती 11 ध्यार उसका 25 वचन और हे पिता स्वर्ग और प्रत्वी के प्रभू मैं तेरा धन्यवाद करता हूं कि तुने इन बातों को ग्यानी और समझदारों से छिपा रखा है और इसलिए क्योंकि यह लोग समझते हैं कि यह बहुत ही बुद्धिमान है समझदार है क्योंकि ये लोग अपने तर्क के उपर भरोसा रखते हैं और ये लोग अलोकिक तर्क की ओर और अलोकिक बुद्धी की ओर नहीं देख रहे हैं जो मानवी बुद्धी से कहीं बढ़ करके है और शेतान आता है और इशु मसी के आशर करमों को इनके सामने तोर मरोड के दिखाता है उनोंने शास्तरों का अध्यान किया उन्होंने परमेश्वर के पुत्र को देखा और उन्होंने शास्त्रों को देखा और उसके बाद उन्होंने कहा आपको पता है हमें इश्यू के साथ क्या करना उन्होंने सम्मती करके उसे मार डाला और उस समय के सबसे धार्मिक लोगों ने परशास्त्रों का परमिश्वर के बचन का अध्यन किया अपने तर्क का इस्तमाल के और परमिश्वर के पुत्रों को ले जा करके मार डाला और हम जितना पढ़ते हैं उससे कहीं बढ़ करके उन लोगों ने फरीसियों ने परमिश्वर के वचन का अध्यन किया था और हम भी उसी विनाश के भागी होंगे परमिश्वर के वचन के साथ साथ क्योंकि हम परमिश्वर के वच्षन को बहुत ही असानी से तोर मरोड लेते हैं और इसलिए हमें बहुत चतुर होने की आवशक्ता है पहला पत्रस पांच अध्याय कहें और पहला पत्रस पांच अध्याय में कहता है सचेत रहो एक अच्छे बुधिमान मन के रहो क्योंकि तुम्हारा विरोधी गरजने वाले सीह के समान इस बात की खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए और वो हमारे अंदर आकर के हमें फाड़ नहीं खा सकता है परांतु शेतान क्या करता है कि वो बाहर से हमारी और दहाडता है गरजता है और भावनाओं के माध्यम से वो बाहर से गरजता है क्योंकि वो जानता है कि जो उसका सहयोगी हमारे अंदर है उसके बाहर के दहाडने के द्वारा वो जागरित हो जाएगा और या तो हम अपने विश्वास में लगवा ग्रसित हो सकते हैं या तो अपने विश्वास को पूरे रिती से त्याग सकते हैं इसलिए हमें चतुर मन का होना अवश्यक है हमें सचेत रहना है और यह पत्रस है जो मसीहों से बातचीत कर रहा है और वो कह रहा है तुम्हें एक बुद्धिमान मन का होना है सचेत होना है क्योंकि तुम्हारा एक शत्रु है तुम्हारे बाहर जो तुमसे दस लाख गुना अधिक चतुर है और उसका एक सहयोगी तुम्हारे भीतर है और इसलिए तुम्हें एक बुधिमान मन का होना है, बुधिमान दिमाग का होना है, सचेत होना है और यही तो होता है एक बालक के समान बननाव, मैं फिर से उसी कहानी को धराऊंगा जिसे मैंने शुरुवात में कहा था अब आप बताईए यहाँ पे हमारे पास एक नवजाद बच्चों का समू है जो इस कमरे की सुरक्षा करने की कोशिश कर रहे हैं और मैं पाँच साल के बच्चों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तीन महने के बच्चों के विशे में बात कर रहा हूँ और वो किस रिती से इस कमरे की सुरक्षा कर पाएंगे, वो सिर्फ रोएंगे और कहें के लिए रोएंगे, मदद के लिए रोएंगे हे परमिश्वर मैं तरह धन्यवाद करता हूँ कि तुने इन बातों को बुद्धिमानों और समझदारों से चुपा रखा क्योंकि एक जो नवजात सिशु है, उसके उपर ये बातों को इसलिए प्रगट के है, क्योंकि जो नवजात सिशु है, वो जानता है कि मैं अपने शत्रू से एक खरब कम उससे बुद्धिमान हूँ, इसलिए वो मदद के लिए पुकारता हूँ और कहता है, सहायता करो मेर और वो कहता है, पिता में तरह धन्यवाद करता हूँ कि तुने इस रिती से इन चीजों को होने दिया है, जो तेरे द्रिष्टी में प्रसंद करने वाला है, और जब मैं वास्तविक्ता में इमानदारी से मदद मांगता हूँ, हर एक परिस्थिती में जब मैं मदद मांगता हूँ, तो मैं पाता हूँ कि सहायता करने वाला उपलब्ध होता है, पवित्र आत्मा तुरंट आता है और यह केवल तभी होता है जब मैं सहायता मांगता हूं और तब जो सहायता करने वाला है, सहायक है वो एकडम वास्तविक हो जाता है और हमें इस रिती से प्रसिख्शित किया गया है कि हम मदद तभी मांगते हैं जब हमारे साथ चीजे ठीक रीती से नहीं होती है जब हम अपने नौकरी खो बैठते हैं या जब हमारे बच्चों की तबियत खराब होती है तभी हम मदद के लिए पुकारते हैं परन्तु यह मसीही जीवन नहीं है और ऐसे ऐसी परिस्थिती में तो भक्ती हिन लोग भी मदद और सहायता के लिए पुकारते हैं और वे मंदिर में जाते हैं मस्जित में जाते हैं गिरजा घर में जाते हैं जब उनके बच्चों की तबियत खराब हो जाती है वे कुछ भी करते हैं उस समय वे किसी भी इश्वर से प्रार्थना करते हैं तो फिर एक भक्ती हीन में एक भक्ती हीन वेक्ती में और एक मसीही वेक्ती में फिर क्या अंतर होता है क्योंकि मसीही वेक्ती वा होता है जो हर समय मदद के लिए पुकारता है और जब मैं मदद मांगता हूँ तो मैं सब चीज़ों को कर सकता हूँ चाहे मैं गरीब हूँ या अमीर हूँ मैं हरे चीज़ों को पूरा कर सकता हूँ और चाहे मेरी परिस्थिती कोई भी क्यों ना हूँ जब मैं मदद के लिए रोता हूँ पुकारता हूँ मुझे मदद मांगने की जरूरत है वचन में एक बात को येश्य मसी दो बार कहते हैं और हमें उसके उपर ध्यान देने की आवशक्ता है और उसने कहा कि यह तुम पर प्रगट की गई है और 27 वचन में भी कहा गया कि प्रकाशित की गई है कोई पुत्र को नहीं जानता केवल पिता और कोई पिता को नहीं जानता केवल पुत्र गरबा जिस पर पुत्र उसे प्रकाशित करना चाहे और यह एक ऐसी बात है जिसे परमेश्वर को हमारे उपर प्रकाशित करना होता है कि हम असहाय लोग हैं कि हमें मदद की आवशक्ता है हम छोटे बच्चों के समान है और इसका सबसे बहतरीन उदारन है पत्रस और मरकुस साथ अध्याय में हम देख सकते हैं कि पत्रस वास्तविक्ता में अपनी उसकी कमी से उसका आमना सामना होता है और जब उसने उस मनुष्य को बैचसदा में जंगे होते देखता है तब अपनी कमी का हिसास करता है और तब पत्रस परमेश्वर के पास जाता और कहता है कि मुझे दिखा मेरे उपर प्रकाशित कर और तब पिता जो है पत्रस के उपर इन बातों को प्रकाशित करता है कि येश्व मसीही परमेश्वर का पुत्र है क्योंकि उसके बाद वे लोग कैसरिया फिलप्पी के देश में जाते हो और वहाँ पर येश्व मसीह उनसे पूछता है कि लोग मेरे विशह में क्या कहता है कि मैं कौन हूँ और उन्होंने कहा कि कोई तुझे एलिया कोई तुझे भविश्वद्वक्ताव में से एक कोई अर्मिया कहता फिर इश्व मसीन उनसे पूछा कि तुम मुझे क्या कहते हो और पिता ने पत्रस के उपर इह बात को प्रकाशित किया था किया परमेश्वर का पुत्र है प्रकाशन और एक प्रकाशन जो है वो तर्क को परिवर्तित करके रख देता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि एक अनपड मच्वारा उन बातों को देख पा रहा है जिसे धार्मिक शास्त्री लोग नहीं देख पा रहे थे किया परमेश्वर का पुत्र है और इस प्रकाशन के वज़े से ईश्यू मसी ने पत्रस की प्रशंसा करते हुए कहा कि धन्य है तू पत्रस परंतु हम देखते हैं कि कुछ बचनों के बाद आगे क्या होता है और जब येश्यू-मसी ने कहा कि आने माले दिनों में मैं कुरूस की मृत्यू से होकर के गुजरूँगा तो पत्रस ने क्या किया वो फिर से अपने तर्क की और वापिस चला गया और आप बताये कि कौन वख्ती जो अपने सही मन का हो वो आश्यू Μसी को Kruse की मृत्यू में जाने के लिए अनुमती देगा और इतना अश्यू मसी के समान ऐसे खास वेक्ति को कौन Kruse की मृत्यू पे मरते होे देख सकता है कौन से प्रकार का लॉजिक कौन से प्रकार का तर्ख आपको ऐसे करने की जनुमत ही देगा और इसलिए पतरस कहता है कि नहीं ऐसा तेरे सथ कभी नहीं होगा और वो फिर से अपने ही समझ और अपने ही तर्क के उपर भरोसा करना आरंभ कर देता है और वो कहता है कि यही खृपया करके येशु को ना मारो और इश्यू ने उससे कहा कि मेरे सामने से दूर हो जा शैतान तुरंत और हम यहाँ पर देख पाते हैं कि ठीक प्रकाशन परमेश्वर से प्राप्त करने के बाद कुछी छण बीतने के बाद कैसे पत्रस फिर से अपने तरक में चला जाता है क्योंकि शैतान उसको बाहर से उसक्यूपर प्रभाव डालने की कोशिश कर रहा था और इसलिए हम देखते हैं कि पत्रस तुरंत अपने तरक में वापिस चला जाता है और मत्ती 11, 25 और 27 पचन मुझे यह सिखाता है कि मुझे एक बालक के समान बनना है और हर एक परिस्थेती में मेरी केवल एक ही पुकार होनी चाहिए और वह है सहायता की चाहे अब समृद्धी में हो चाहे अब तकलीफ में हो और हमारी जो अंदर की पुकार जो लालसा है वह एक बालक के समान होनी चाहिए तभी तो हम निरंतर प्रकाशन के वचनों को प्राप्त कर पाएंगे और मनुष्य उन्ही वचनों से जीवित रहता है जो निरंतर परमेश्वर के मुख से निकलती रहती हैं अर्थात प्रकाशन और पत्रस के समान नहीं एक बार कि उसे प्रकाशन मिला तो उसने कह दे कि तू जीवते परमेश्वर का पुत्र मसी और कुछ बीतने के बाद वह अपने फिर से बापिस अपने तर्क में चला जाता है नहीं वैसा नहीं और यह मुझे इस बात को दर्शाता है कि मुझे एक बात के उपर प्रकाशन मिल सकता है और उसके कुछ मिनट या कुछ घंटे की बीतने के बाद मैं बिलकुल भक्ती हिन वक्ती के समान बरताव करने लगता हूँ शेतान के द्वारा प्रभावित हो करके और हमें कहना है कि प्रभू जी मुझे निरंतर प्रकाशन चाहिए और मैं निरंतर चाहता हूँ कि मेरे अंदर से यह पुकार उठती रह चाहे मेरे अंदर समस्या हो या समस्या ना हो अपनी समझ का सहारा ना लेना आप तीन साल के जो हैं आप जो पांच साल के हैं आप जो पैतिस साल के हैं या एक सो पांच वर्ष के हैं इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आपकी उमर कितनी भी है पर आपको अपनी समझ का सहारा नहीं लेना है और एक बालक की समान आपको बनना है और आपको ऐसी कल्पना करना है कि आप एक तीन माह के बच्चे के समान है और आप इस बड़ी इमारत की सुरक्षा करने की कोशिश कर रहे हैं और केवल एक ही शद्ध है जो आपकी मदद कर सकता है और वह है सहायता और जो हमारा सहायक है वो अतीस हद से हमारी सहायता करने के लिए तत्पर है और तयार है और एकदम तुरंट आता है हमारे न्याई चुकाने के लिए सहायता और अपने सारे मारगों में अपने सारे कामों में उसको स्मरण करके करना और होने दिना की वही तुम्हारी अगवाई करता रहे और उसका इंतजार करो तब तक इंतजार करो जब तक वह आपके लिए द्वार को ना खुले और अपने से चतुर आइडिया को लेकर के आने की कोशिश ना करें योकि हम सब उस तीन माह के बच्चे के समान है तीन माह के बच्चों के समू के समान है जो शैतान से लड़ने की कोशिश कर रहे हैं और हमें बस इस बात को ग्याद करना है कि प्रभुजी मैं कमजोर हूँ, मैं एक बालक के समान हो और मैं नहीं जानता कि मैं इस समय में क्या करूँ तू ही इन सारी समस्याओं को हल कर सकता है मेरे वेक्तिकत जीवन में, मेरे परिवारिक जीवन में, मेरे आर्थिक जीवन में, मेरे स्वास्त के जीवन में, मेरे कलीसिया के जीवन में और मैं बालक की आत्मा में बना रहना चाहता हूँ और प्रभु जी आप मेरी अगवाई करें और जैसे बच्छन कहता है कि उसी को स्मरण करके सब काम करना तब वा तेरे ले सीधा मार्ग निकालेगा परमेश्वर हमारी सहायता करेगा और जैसे हम एक बालग बनने की कोशिश कर रहे हैं प्रभु हमारी सहायता करें खरमेश्वरी सहायता करें झाल झाल